उसके बाद आज मैं दन्यवाद देता हूँ और आपके माधियम से क्यूंकि आज मंडल कमिशन के अध्यक्स बीपी मंडल जी की जयनती भी है उनिए की जयनती के आउसर पर महामना रामसुष भर्मा जी के इन दोनों ही महानपुर्सों के जयनती और उनके आउसर पर जो है इ उत्तर प्रदेश में जिस तरह का हालाद चल रहे हैं उसमें जिस तरह से अख़वार पढ़ने पर तमाम महिलाओं के साथ हत्याय रेप चोरी डकैती प्रश्टाशारी खबरे आ रही है यह उत्तर प्रदेश की कानून विवस्ता और जो गरीबों कमजोरों किसानों की दवन क हैं आपने फैसला पड़ा नहीं हमने फैसला पड़ा है हम यह चाहते हैं कि हम भाई की एक जुटता बनी रहे और उस एक चुटता के ղिए अब हमने प्रयास किया कि बहुत जल्द हम सभी जाते के लोग के पर्तिन्तु को बिठा के उनसे वारता करें हम कोशिस करेंगे कि एक दूसरे को समझे और इस फैसले को भी समझे और अगर कोई रास्ता निकालना है तो हम लोग निकालें क्योंकि सरकार की मंसा पर कोट की मंसा पर हमें शक है आज तक सुप्रीम कोट ने कोई भी उनकी रक्षा के लिए नहीं दिया उनके सारे फैसले आरक्षन पर हमले के जैसे होते हैं हम इसलिए उनके फैसले उनकी मंसा पर नियत पर शक कर रहे हैं रही बात अब उप्चुनाओ है मेरा प्रयास रहेगा किरफान भाई को जिस तरह से उनका उत्पिडन किया गया है जिस तरह से उनको सताय गया है यह किससे छिपावा नहीं तो मैं कोशिश करूँगा कि आजास समाज पाटे ज़िए हम लोग उनकी आवाज को भी उठाने का काम करें उस विदायक को जूते से पीटना चाहिए भाजपा के नेताओं के कुछ नेताओं के दिमाग खराब हो गए वो हैसे से ज़्यादा बोलने लगे और कभी-कभी वो अपने नेताओं खुश करने के चक्कर में ये भी भूल जाते हैं कि इसके प्रिणाम क्या हो सकते हैं मैं जी हमारी नेता हैं आदर्स हैं उनके समान से अगर उनके समान में कोई गलत सब्सक्राइगा तो फिर भी मैरमी के लोग आजास समाज पार्टी के लोग उससे हिसाब किताब करेंगे इस वात को मैं उनको सावधान करना चाहते हुआ कोई चुनोती नहीं आजास समाज पार्टी के लोग मैनत कर रहे हैं जंता उनके साथ करेंगे इस उसमें पार्टी अपनी तैयारी कर रही है और पार्टी का इस्टेट की का जो ओर्डर होगा हम लोग फोलो करेंगे कर दो जो जो खेंगे पार्टी कि आज्जेड़ पार्टी में जो टाव एक जो सावड़ नहीं गिया दिया होगा हमाँ